तो अब हम चाप्टर 13 पढ़ेंगे Mr. Marvel Discusses His Resignation तो इसमें क्या होता है कि जब वो विलिच का इंसिडेंट हुआ था आइपेंग में जो लास्ट सब कुछ हुआ था इंसिडेंट उसके बाद two partners in crime Mr. Marvel और Invisible Man दोनों को हम लोगों ने कहा देखा they were walking in the woods मतलब जंगल के बीच म वो लोग चल रहे थी तो उस time Invisible Man already हम लोगो जैसे पता है कि वो काफी गुसा में था इस time पे भी वो काफी गुसा था उसका गुसा शांत नहीं हुआ था और वो Mr. Marvel पे चिला रहा था and he said that तुमने बहुत बड़ी गलती की है जो तुमने सोचा कि तुम मेरा समान लेके भा इसका गुसा कारण भी यह भी था कि अब उसको डर था कि सब लोग उसका secret जानते होंगे and जो incident typing में हुआ है वो शायद newspapers में भी आ जाए और further जिसको पता नहीं हो वो भी शायद जान जाए about all this and उसने Mr. Marvel को threatened भी किया कि यह सब उसने जान पूछ के किया होगा to let everyone know about an invisible man's invisible man's secret तो Mr. Marvel was very hopeless as हम लोग जानते हैं कि वो काफी timid था उसको काफी डर लगता था and यह डर के कारण ही वो invisible man का help कर रहा था तो उसने invisible man को बोला कि might be उसको यह सब में शामिल करके invisible man का सबसे बड़ा गरती है because he can spoil all his plans and उसने काफी invisible man को समझाया he convinced him के he is very weak मतलब वो काफी timid है काफी lazy और यह सब plans में उसका help नहीं कर सकता in short and यह सब might be plans तो एक problem होई मतलब एक scare करने का topic होई but Mr. Marvel को उसका plan में शामिल करके he had taken one more burden उसने यह सब भी बोला but as हम लोग जानते हैं कि Griffin के पास और कोई option नहीं था rather taking Mr. Marvel's help तो वो यह सब बात बिलकुल मानने में बिलिवने कर रहा था and he was not ready to let him go away and Mr. Marvel already बहुत डरा हुआ था यह incident के बात और वो यह सोच के भी और भी डर रहा था कि अब invisible man उसको कौन सा काम देगा जो यह सब और यह सब partner in crime मतलब जो भी उन लोग गलत काम कर रहे है उस पे एक और नया thing add कर दे